और अब हम पहुंच गए हैं अपने लास्ट एंड फाइनल एरिया के ऊपर, लास्ट एंड फाइनल एरिया के ऊपर which is exemption to services. Exemption to services याद होगा आपको नोटिफिकेशन नंबर 12/2017 सीटी रेट नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन में बहुत सारे सीरियल नंबर है, बहुत सारी सर्विसेज को जो है वो एग्जेम्प्ट किया गया है, ठीक है जी। और जो जो भी इंपॉर्टेंट एंट्रीज वगैरह है वो आप जो है रेगुलर डिस्कशन के साथ प्रॉपर पढ़ते ही हैं। अब एग्जम्पशन में ये जो भी अमेंडमेंट का मैं पोर्शन डिस्कस करूंगा आपके एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट होगा। अमेंडमेंट हुई है इस एग्जम्पशन की एंट्री नंबर 12 में एक एक्सप्लेनेशन इंसर्ट हुई है। एंट्री नंबर 66 में एक एक्सप्लेनेशन पहले से थी, उसमें एक नया पॉइंट ऐड हुआ है। एंड एग्जम्पशन की एक एंट्री 23A ये जो है ये डिलीट कर दी गई है, ठीक है। अब ये जो एंट्री नंबर 12 एंड 66 है, पहले इसको समझते हैं, फिर जो एग्जम्पशन विड्रॉ कर ली गई है उसके बारे में बात करेंगे। मैं बात कर रहा हूं आपके साथ एंट्री नंबर 12 की। एंट्री नंबर 12 जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए हमेशा से इंपॉर्टेंट रही है, इसमें एग्जम्पशन दी गई थी टू सर्विस। कौन सी सर्विस? जिसको मैं शॉर्ट में बोलता था R R R, renting of residential dwelling for use as residence. हमारे पास एक सप्लायर है, यहां एक रेसिपिएंट है। सप्लायर ने रेसिपिएंट को सर्विस दी। सर्विस क्या है? रेंट पर सप्लायर ने रेजिडेंशियल ड्वेलिंग बेसिकली घर वगैरह अपना दिया है रेसिपिएंट को, किस लिए? फॉर यूज एज रेजिडेंस, की जो रेसिपिएंट है वो उसे रहने के लिए यूज करेगा। तो जब कोई व्यक्ति रेजिडेंशियल ड्वेलिंग को किसी पर्सन को रहने के लिए यूज करने के लिए देता है तो एंट्री नंबर 12 में उसके ऊपर जीएसटी जो है वो एग्जेम्प्ट है। अच्छा, आप सभी को याद होगा कि ये जो एग्जम्पशन थी अभी रिसेंट में चेंज हुई थी और इसमें चेंज होकर के अमेंडमेंट से ये आगे वर्ड ऐड कर दिए गए थे, except where residential dwelling is rented to a registered person. तो था क्या, पहले अगर आप घर को रहने के लिए देते थे किसी को भी, चाहे वो रजिस्टर्ड पर्सन हो अनरजिस्टर्ड पर्सन हो, जीएसटी एग्जेम्प्ट था। घर रहने के लिए दिया गया जीएसटी एग्जेम्प्ट था। लेकिन अमेंडमेंट कर दी गई और अमेंडमेंट से बोला गया कि भाई साहब अगर आपने जिसको घर रहने के लिए दिया है वो रजिस्टर्ड पर्सन है, कहने का मतलब अगर बेसिकली आपकी supply B to B supply है तो फिर ये एग्जम्पशन जो होगी वो अप्लाई नहीं होगी। तो आज की डेट में अगर आंटी जी किसी नॉर्मल पर्सन को रहने के लिए देती है जीएसटी अनरजिस्टर्ड पर्सन को जीएसटी एग्जेम्प्ट है, बट अगर वो किसी कंपनी वगैरह को देती है जो जीएसटी में रजिस्टर्ड है तो फिर एग्जम्पशन अप्लाई नहीं होगी। अच्छा, अब जिस दिन ये चेंज किया था ना इन्होंने कि रजिस्टर्ड पर्सन को घर अगर रहने के लिए दिया जाएगा तो वो एग्जेम्प्ट नहीं होगा, तो उस दिन ही एक बवाल खड़ा हो गया था। एक बेसिकली बवाल डिस्प्यूट ये खड़ा हो गया था कि मान लीजिए कि एक सप्लायर के पास कोई मिस्टर एक्स आया।
मिस्टर एक्स घर को रहने के लिए लेने के लिए, मिस्टर एक्स आया घर को रहने के लिए लेने के लिए, लेकिन मिस्टर एक्स जो है ये सोल प्रोपराइटर है, ये अपना एक बिजनेस भी कर रहा है, इसकी let's suppose कोई मोबाइल की शॉप भी है और ये जीएसटी में रजिस्टर्ड है। अब ये मिस्टर एक्स आया है किसी से घर किराए पर अपनी फैमिली से रहने, साथ रहने के लिए, लेकिन ये रजिस्टर्ड है, एक मोबाइल की शॉप भी चला रहा है। तो क्वेश्चन ये आया कि अब ये जो रेंटिंग की गई है ये मिस्टर एक्स को पर्सनल कैपेसिटी में की गई है कि उसने एज अ फैमिली पर्सन रहने के लिए किया है और ये एग्जेम्प्ट ही रहेगा, या मिस्टर एक्स क्योंकि मोबाइल की शॉप चलाता है तो ये रेंटिंग एक रजिस्टर्ड पर्सन को की गई है, अब ये एग्जेम्प्ट नहीं रहेगी। ये डिस्प्यूट जो था वो अराइज हो गया। और यहां पर मैं आपको बता दूं, right from the day one मैं इस बात के ओपिनियन का था, मैंने क्लास में भी बताया था जी भाई साहब मिस्टर एक्स भले ही रजिस्टर्ड हो बट अगर वो अपनी फैमिली के लिए घर रहने के लिए ले रहा है तो वो अपनी पर्सनल कैपेसिटी में ले रहा है, वो रजिस्टर्ड पर्सन की कैपेसिटी में नहीं ले रहा है। वो जो रेंट पे करेगा वो अपना ड्राइंग है उसकी, वो उसका बिजनेस एक्सपेंस नहीं है। तो क्योंकि मिस्टर एक्स ने इसे पर्सनल कैपेसिटी में लिया है तो भले ही वो रजिस्टर्ड क्यों ना हो, ये रेंटिंग रजिस्टर्ड पर्सन की रेंटिंग नहीं बोली जाएगी और ये एग्जेम्प्ट होगी। बट फिर भी कुछ लोग थे, एक्सपर्ट थे, जो ये कह रहे थे नहीं नहीं, अगर वो रजिस्टर्ड है तो चाहे उसने किसी भी कैपेसिटी में लिया हो, एग्जम्पशन जो होगी वो अब नहीं मिलेगी। तो अब ये डिस्प्यूट था, मेरा व्यू क्लियर था, मिस्टर एक्स जब तक पर्सनल कैपेसिटी में घर ले रहा है, घर का किराया वो पर्सनल कैपेसिटी में अपने यहां पे कर रहा है, कोई बिजनेस एक्सपेंस नहीं है, तो एग्जम्पशन अप्लाई होनी चाहिए। इस बात को फाइनली गवर्नमेंट ने एक्नॉलेज किया और एक्नॉलेज करते हुए एक्सप्लेनेशन जो है वो क्लैरिटी के पर्पस के लिए डाल दी है, जिसके थ्रू वो ये कहना चाह रहे हैं जी रेसिपिएंट जो होगा भले ही रजिस्टर्ड हो, रेसिपिएंट जो है भले ही रजिस्टर्ड हो, एग्जम्पशन मिलेगी अगर वो सोल प्रोपराइटर है, वो पर्सनल कैपेसिटी में ले रहा है, अपने पर्सनल यूज के लिए ले रहा है। एक्सप्लेनेशन ये कहने की कोशिश कर रही है, सिंपल है, पढ़ते हैं। Explanation for the purpose of the exemption under this entry, this entry shall cover, entry cover करेगी मतलब एग्जम्पशन मिलेगी। This entry shall cover services by way of renting of residential dwelling to a registered person. ठीक है जी, रेंटिंग रजिस्टर्ड पर्सन को की जा रही है बट फिर भी ये एंट्री उस रेंटिंग को कवर करेगी, एग्जम्पशन मिलेगी। Where the registered person is a proprietor of proprietorship concern and rents the residential dwelling in his personal capacity for use his own residence. तो ठीक है, वो प्रोपराइटर है, रजिस्टर्ड है, बट उसने ये जो रेंटिंग की है ये पर्सनल कैपेसिटी में की है। And such renting is on his own account and not that of the proprietorship concern. ये रेंटिंग उसने अपने अकाउंट पर की है, not that of proprietorship concern. ये जो सेकंड लाइन है इसका बेसिकली मतलब क्या है, पहले में वो ये कह रहे हैं कि वो प्रोपराइटर है, रजिस्टर्ड है, कोई बात नहीं, बट उसने अपनी पर्सनल कैपेसिटी में करी है, ये पहली लाइन का मतलब है। और दूसरा ये कहना चाह रही है कि उसने वो जो रेंट दिया है वो रेंट उसके प्रोप्राइटरशिप बिजनेस का बिजनेस एक्सपेंस नहीं है, रादर देन उसने उस बिजनेस से जो कमाई ड्राइंग करी होगी उस ड्राइंग में से उसने पर्सनल एक्सपेंस के तौर पर ये जो है रेंट पे किया है। अब इस चीज में डिफरेंस पे करो, अगर ये जो प्रोपराइटर है let's suppose ये अपने अपने फैमिली के रहने के लिए नहीं, रादर देन इसने अपनी दुकान में दो चार एम्प्लॉय रखे हुए हैं, वो एम्प्लॉय दुकान के पास ही ठहरा दे ताकि टाइम से आकर के दुकान खोल ले, उस पर्पस के लिए उसने अपने एम्प्लॉइज के ठहरने के पर्पस के लिए ये घर किराए पर लिया। और अब वो जो रेंट पे कर रहा है उसमें उसके एम्प्लॉय ठहर रहे हैं उस घर में, अब वो जो रेंट पे कर रहा है क्या वो अपने बिजनेस में उसे एज एन एक्सपेंस क्लेम करेगा? यस। तो अब ये जो उसने रेंटिंग का काम किया है ये ऑन his own account नहीं है, ये on account of proprietorship concern है, ये वहां एक्सपेंस क्लेम कर रहा है, तो उस केस में जो होगा ये एंट्री जो होगी वो अप्लाई नहीं होगी। I hope my point is well understood by each of you. चलते हैं नेक्स्ट, हमारे पास डिस्कशन जो है that is about entry number 66। Entry number 66 भी आपके एग्जाम के लिए एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंट एंट्री है। इसमें एजुकेशन सर्विस को जो है वो एग्जम्पशन दी गई है। अब इसमें है क्या, जरा रिकलेक्ट कराता हूं आपको। एंट्री नंबर 66 ये बात करता है एजुकेशन सर्विस की एग्जम्पशन को लेकर के, ध्यान देना जरा। इसमें कहा जाता है कि अगर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है उसके द्वारा सर्विसेज दी जा रही हैं तो जीएसटी एग्जेम्प्ट होगा कुछ केसेस में। कौन से केस? 66 में एक तो क्लोज ए है, एक डबल ए है। क्लोज ए ये कहता है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं to its students, faculty and staff. हाँ जी, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सर्विस दे रहे हैं, कौन सी? कोई भी, कोई भी, अगर वो अपने स्टूडेंट्स को या फिर फैकल्टी जो उनके यहां पढ़ाते हैं या स्टाफ जो उनके यहां काम करता है उनको सर्विसेज दे रहे हैं तो कोई भी सर्विस क्यों ना हो वो एग्जेम्प्ट रहेगी। वो स्टूडेंट को एजुकेशन दे रहे हैं, ट्यूशन फीस ले रहे हैं, वो स्टूडेंट को खाना दे रहे हैं, खाने के चार्जेस ले रहे हैं, वो हॉस्टल फैसिलिटी दे रहे हैं, उनके चार्जेस ले रहे हैं, ट्रांसपोर्टेशन दे रहे हैं, उसके चार्जेस ले रहे हैं, कैसी भी सर्विस क्यों ना हो, जो भी वो स्टूडेंट फैकल्टी स्टाफ को देंगे वो जीएसटी में एग्जेम्प्ट है, that you know. इसके अलावा 66 डबल ए, इसमें वो कहते हैं service provided by way of conduct of entrance examination against consideration in the form of entrance fees. अब इसमें कौन सी सर्विस एग्जेम्प्ट कर रहे हैं कि जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सर्विस देंगे एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करके जिसके बदले में वो एंट्रेंस फीस वगैरह चार्ज करेंगे, वो भी जो होगी वो एग्जेम्प्ट रहेगी। अच्छा, 66 डबल ए हमारे एम्फेसिस का मुद्दा है, तो जरा इसे ध्यान से सुनिएगा। अब 66 डबल ए में बेसिकली एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं एंट्रेंस फीस लेकर के, उस एक्टिविटी, उस सर्विस को जो है वो एग्जेम्प्ट किया गया है। अच्छा, एक मुझे बात बताओ, एंट्रेंस एग्जामिनेशन जब वो कंडक्ट करते हैं तो इनमें पार्टिसिपेशन के लिए कौन आता है? उनका स्टूडेंट आता है या जो उनके स्टूडेंट बनेंगे पास करके वो आते हैं, मतलब प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट आते हैं। प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट आते हैं तो प्लीज ध्यान में रखिएगा, डबल ए और ए का फर्क ही यही था। ए में क्या कहा गया है, जो उनका ऑलरेडी स्टूडेंट है उसको दी जाने वाली सभी सर्विस एग्जेम्प्ट है। और डबल ए बेसिकली क्या कहना चाह रही है, जो प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट है जो उनके एंट्रेंस एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट करके पास होने के बाद स्टूडेंट बनेंगे, तो वो जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए फीस ली गई है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की, वो भी जो है वो एग्जेम्प्ट है। Are you okay with this? तो स्कूल है, स्कूल चल रहा है, जो भी बच्चों से फीस आ रही है वो सब एग्जेम्प्ट है। स्कूल ने एक एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट किया, नए लोगों ने अप्लाई किया, जो पास होके स्टूडेंट्स बनेंगे, अगर पास हो गए तो वहां से जो पैसा आया स्कूल के लिए वो भी एग्जेम्प्ट है। Are you okay with this? Yes. अच्छा, यहां जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, जिसमें हम आगे भी डिटेल में डिस्कशन बढ़ाने वाले हैं, तो वहां यह है कि अब जिस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को ये एग्जम्पशन मिलेगी उसका एक पर्टिकुलर मतलब होगा जो कि उन्होंने यहां डिफाइन किया है। मैं भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हूं, बट मेरा प्राइवेट कोचिंग का काम है, मुझे ये एग्जम्पशन नहीं मिलती। क्यों नहीं मिलती? Because educational institution जिनको ये एग्जम्पशन मिलेगी उनका एक स्पेसिफाइड मतलब होगा जो कि उन्होंने यहां बताया हुआ है। आप सभी लोगों ने पढ़ा था कि इस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में बेसिकली कौन-कौन आता है। वो इंस्टीट्यूशन जो कि सर्विस दे रहे हैं प्री स्कूल एजुकेशन की या high school, secondary, higher secondary school या इक्विवेलेंट, या फिर जो वो एजुकेशन दे रहे हैं जो कि उस करिकुलम का हिस्सा है जिसको करने के बाद बच्चे को जो होगी वो लीगल डिग्री मिलेगी, मतलब यूनिवर्सिटीज वगैरह की, या फिर वो एजुकेशन दे रहे हैं किसी अप्रूव्ड वोकेशनल एजुकेशन कोर्स की। तो ये सब डिटेल में आप जानते हैं। ये तीन कैटेगरी में उन्होंने बता रखा था, सिर्फ इस तरीके के एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो होंगे उनको जो होगा एग्जम्पशन मिलेगी। प्री स्कूल एजुकेशन कोई भी दे एग्जम्पशन मिल जाएगी। Education up to higher secondary school, अगर हायर सेकेंडरी स्कूल या इक्विवेलेंट कोई दे रहा है एजुकेशन, वह एग्जम्पशन मिल जाएगी। या फिर वो इंस्टीट्यूशन जो वो एजुकेशन दे रहे हैं जो कि किसी रिकॉग्नाइज्ड डिग्री को प्राप्त करवाएगी वो एग्जेम्प्ट है, या फिर अप्रूव्ड वोकेशनल एजुकेशन कोर्स। अगर आप इस तरीके में आएंगे तो फिर आपकी इन एक्टिविटीज को जो होगा वो एग्जम्पशन मिलेगी। मैं प्राइवेट कोचिंग सेंटर में इस एग्जम्पशन में नहीं आता हूं because मैं स्पेसिफाइड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन नहीं हूं। Are you okay with this? ये आपको ध्यान में रखना है। It covers only specified educational institution. चलिए जी, अब जो इंपॉर्टेंट बात है जरा उसके ऊपर आता हूं, सुनिएगा।
ये मान लीजिए हमारे पास ये एक पर्टिकुलर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जिसके लिए ये एंट्री एप्लीकेबल है, ठीक है। एग्जिस्टिंग स्टूडेंट्स है तो कोई भी सर्विस एग्जेम्प्ट है, और प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट है तो उसके रिस्पेक्ट में जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट किया गया है एंट्रेंस फीस लेकर के, वो वाली एग्जेम्प्ट है। मेरा फोकस चलेगा सिक्सटी सिक्स डबल ए के ऊपर, ठीक है बेटा। अच्छा, अब हमारे पास स्पेशल प्रोविजन जो है जरा वो सुनिएगा। अब CBSE, you must have heard of CBSE, Central Board of Secondary Education. अब CBSE, Central Board of Secondary Education जो है ये बहुत सारे एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट करता है, जिसमें प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट जो हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं एंट्रेंस फीस दे करके, और जो पास हो जाते हैं सीबीएसई की तरफ से, जिन्हें पासिंग सर्टिफिकेट मिल जाता है, वो उसके बेस पर आगे फर्दर जो है एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में जो है वो एनरोल कर लिए जाते हैं। यहां स्पेशल पॉइंट में क्या बोलना चाह रहा हूं, अब ये जो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, एक तो क्या काम हो सकता है कि इसने खुद से कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट किया, बच्चों से फीस ली, बच्चे पास हुए, एडमिशन दे दिया, एग्जेम्प्ट है, ठीक है। लेकिन अब मैं क्या कह रहा हूं, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन वो नहीं कर रहा एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट, सीबीएसई के लेवल पर एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट किया जा रहा है, सीबीएसई फीस लेकर के एग्जाम कंडक्ट कर रही है, और जो बच्चा पास होगा उसे सर्टिफिकेट दे देगी, जो कि बाद में जो होगा एजुकेशनल, अ, इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन कर लेगा। Now question is that CBSE वो जब एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी, एंट्रेंस फीस लेगी, तो क्या सीबीएसई की इस एंट्रेंस फीस के ऊपर जीएसटी की लायबिलिटी आएगी या फिर ये भी जीएसटी से एग्जेम्प्ट रहेगा? ठीक है, और बड़ा सिंपल सा आंसर है, हमने ये जो 66 में एग्जम्पशन दी है ये सिर्फ किनको दी है, स्पेसिफाइड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन को। तो हमें सिंपली क्या चेक करना है कि ये जो सीबीएसई है क्या ये भी स्पेसिफाइड एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो डेफिनेशन दी गई है उसमें आता है? स्कूल आते हैं, यूनिवर्सिटी आते हैं, कॉलेज आते हैं, क्या ये जो एजुकेशन बोर्ड है सीबीएसई क्या ये भी उस डेफिनेशन में आता है? तो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग अगर बात करूं तो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की जो उन्होंने डेफिनेशन दी है उसमें ये नहीं आता है। क्यों? Because CBSE कोई प्री स्कूल एजुकेशन नहीं दे रहा, सीबीएसई कोई हायर सेकेंडरी स्कूल या इक्विवेलेंट एजुकेशन नहीं दे रहा, सीबीएसई कोई ऐसी एजुकेशन नहीं दे रहा जिसके बाद कोई डिग्री मिलेगी, सीबीएसई कोई अप्रूव वोकेशनल कोर्स नहीं करा रहा, सीबीएसई कोई एजुकेशन नहीं दे रहा, वो तो सिंपली क्या है एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो है वो कंडक्ट कर रहा है। तो स्ट्रिक्टली स्पीकिंग अगर बात करें तो सीबीएसई इस एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन में नहीं आता, मतलब उसके ऊपर एंट्री नंबर 66 जो है वो नहीं बनती। लेकिन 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 सीबीएसई की सर्विस क्योंकि इस प्रोसेस से रिलेटेड है तो ये एग्जेम्प्ट होनी चाहिए, तो इनको एंट्री नंबर 66 का बेनिफिट देने के लिए एंट्री नंबर 66 में एक एक्सप्लेनेशन गवर्नमेंट ने दे रखी है, जिसमें उन्होंने बोल रखा है कि वैसे तो सीबीएसई जो डेफिनेशन दी है उसमें नहीं आ रहा, पर हम इस लिमिटेड पर्पस के लिए, एंट्रेंस एग्जामिनेशन के कंडक्ट के पर्पस के लिए इसको भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन जो होगा वो मान करके चलेंगे, ऐसा उस एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है। मैं आपको एक्सप्लेनेशन पढ़वा रहा हूं अब। ये जी है आपकी एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन ने क्या लिखा हुआ है, for the purpose of this notification. जब आप ये Exemption नोटिफिकेशन पढ़े, एंट्री नंबर 66 पढ़े, तो for the removal of doubts it is clarified that the central and state education board, CBSE central है, स्टेट के अपने एजुकेशन बोर्ड भी होते हैं, कोई भी हो, they shall be treated as educational institution for the limited purpose of providing services by way of conduct of examination to its student. तो सीबीएसई को भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन माना जाएगा। Exemption पढ़ते टाइम सीबीएसई को भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन माना जाएगा, बट सिर्फ लिमिटेड पर्पस के लिए। किस पर्पस के लिए? ये एग्जामिनेशन, ये जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करता है उस पर्पस के लिए। अब इस एक्सप्लेनेशन की वजह से, इस एक्सप्लेनेशन की वजह से सीबीएसई भी जब एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगा तो वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन माना जाएगा और अकॉर्डिंगली एंट्रेंस फीस जो उसने कलेक्ट करी है वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट हो जाएगी। यस और no? Are you okay with this? चलें जी आगे। चलो ये बात आपको क्लियर हो गई। अब सुनिएगा, अभी रिसेंट में अब क्या चेंज हुआ, सीबीएसई बहुत सारे एंट्रेंस टेस्ट कंडक्ट करता था, लेकिन अब सीबीएसई ने कुछ एंट्रेंस टेस्ट जो है वो कंडक्ट करने बंद कर दिए। वो एंट्रेंस टेस्ट जो है अब उसको कंडक्ट किया जाता है by a separate authority created by the government, जिनको हम बोलते हैं नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। ठीक है, ये एक बड़ा बदलाव अभी एजुकेशन में हुआ है। जैसे हम जी के एग्जामिनेशन की बात करें इंजीनियरिंग सेक्टर के लिए, या फिर नीट के एग्जामिनेशन की अगर हम बात करें जो मेडिकल सेक्टर का एंट्रेंस एग्जामिनेशन होता है, ये पहले सीबीएसई के लेवल पर किए जाते थे, बट अभी रिसेंट में ही गवर्नमेंट ने चेंजेस किए और उन्होंने बोला कि अब ये जो जी नीट और कुछ और टेस्टिंग वगैरह है एंट्रेंस एग्जामिनेशन, ये सीबीएसई के द्वारा नहीं, ये एक सेपरेट अथॉरिटी उन्होंने बना दी। ये नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के नाम से उन्होंने एक अथॉरिटी बनाई है, उसके लेवल पर जो हो गए वो कंडक्ट किए जाएंगे। तो अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसने एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट किए, बच्चों से इसने एंट्रेंस फीस ली, और अब जीएसटी का क्वेश्चन आया कि इसका जीएसटी एग्जेम्प्ट होगा या नहीं। तो अब तो बड़ा सिंपल आंसर करना, क्या national testing agency educational institution की जो बेसिक डेफिनेशन थी क्या उसमें आ रहा है? नो।
क्या एक्सप्लेनेशन ने एंट्रेंस एग्जामिनेशन के पर्पस के लिए जो मीनिंग एक्सटेंड किया था, क्या ये उस एक्सप्लेनेशन में आ रहा है? नो, बिकॉज एक्सप्लेनेशन ने सिर्फ किसको कवर किया था? Centre and state education board, other कोई अथॉरिटी को उन्होंने कवर नहीं किया था। तो अकॉर्डिंगली अगर यहां तक की बात करूं तो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो एंट्रेंस फीस ले रही है उसके ऊपर जीएसटी की लायबिलिटी बनती है। लेकिन, लेकिन गवर्नमेंट को अब रिप्रेजेंटेशन दी गई, गवर्नमेंट से कहा गया जी पहले यही टेस्ट सीबीएसई कंडक्ट कर रहा था, अब ये कर रहा है, तो Exemption तो मिलनी चाहिए आपको, Exemption का स्कोप इन पर भी एक्सटेंड करना चाहिए। फर्दर इन एनी केस ये एजुकेशन सेक्टर से रिलेटेड है तो लॉजिकली भी Exemption आपको इस पर मेंटेन करनी चाहिए। तो गवर्नमेंट ने उनकी उस रिक्वेस्ट को माना और इस रिक्वेस्ट को मानते हुए उन्होंने उस एक्सप्लेनेशन में अमेंडमेंट कर दी। वो एक्सप्लेनेशन जो पहले सिर्फ central and state education board को एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन मान रही थी, अब उन्होंने इसमें अदर अथॉरिटीज को भी कवर कर दिया। रीड आउट कर रहा हूं, एक्सप्लेनेशन अमेंड करके ये पोर्शन जो है इसमें इंसर्ट कर दिया गया। अब ये क्या कह रहे हैं, for the removal of doubt it is clarified that any authority, board और body set up by central government और state government and special emphasis दिया इंक्लूडिंग नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। एनटीए की तरफ से इशू गया था, उसकी वजह से अमेंडमेंट हुई है, तो इस वजह से इसका नाम स्पेशल आ रहा है। बाकी अदरवाइज कोई भी अथॉरिटी, बोर्ड या बॉडी जो भी central government state government setup कर रही है for conduct of entrance examination for entrance to educational institution shall be treated as educational institution for the limited purpose of providing services by way of conduct of examination to the student. I hope this is clear. तो आपको याद रहे तो आपकी पिक्टोरियल इमेज के लिए सेंट्रल बोर्ड स्टेट बोर्ड पर तो पहले ही था, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है ये जब एंट्रेंस एग्जामिनेशन कंडक्ट करेगी तो एंट्रेंस फीस पर जीएसटी जो होगा वो एग्जेम्प्ट रहेगा। Entrance fees GST exempt, simple and easy to remember. चलिए last and the final part exemption से रिलेटेड ही, एंट्री नंबर 23A में एक Exemption गवर्नमेंट ने दे रखी थी, उसको गवर्नमेंट ने जो है वो विड्रॉ कर लिया है। अब इसमें Exemption गवर्नमेंट ने दे रखी थी जो सर्विस दी जा रही है by way of access to road और अ ब्रिज ऑन पेमेंट ऑफ एन्युटी, तो ये वाली सर्विसेज पर जीएसटी एग्जेम्प्ट था, पर गवर्नमेंट ने इसे 1 जनवरी 2023 से जो है वो विड्रॉ कर लिया है, मतलब अब इनके ऊपर जो होगा वो जीएसटी पेबल हो जाएगा।
अब मैं आपको बताऊं, सारे ऐसे ही पढ़ा के चले जाएंगे इसको, और सिंपल है भाई, पहले एग्जम्पशन थी अब विड्रॉ हो गई है। क्यों हो गई है? इसके पीछे एक स्टोरी है, इसके पीछे एक अच्छा खासा डिस्प्यूट का पीरियड है। तो थोड़ा मैं आपको डिटेल्स में क्योंकि पढ़ाता हूं तो वो मैं आपको समझा देता हूं। मेरी उम्मीद है कि उससे थोड़ा क्लैरिटी के साथ आपको ये बात जो होगी वो याद रह जाएगी। और जब आप क्लैरिटी के साथ कोई कंसेप्ट समझ लेते हैं तो जनरली भूलने के चांसेस जो है वो एलिमिनेट हो जाते हैं। ठीक है जी, तो जिन लोगों को थोड़ा सा भी डिटेल में समझने में इंटरेस्ट है वो लोग ध्यान से जरा मेरी बात को सुनिएगा। काफी टेक्निकल इश्यूज इन्वॉल्व रहे हैं, मैं आपको सिंप्लीफाइड सेंस में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। हमारे पास सिचुएशन, प्रैक्टिकल सिचुएशन ये समझिएगा। अब जो भारत सरकार है, भारत खूब तरक्की की तरफ है, और आप आए दिन सुनते हैं कि भाई साहब नितिन गडकरी सरकार की तरफ से कहते रहते हैं कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर हम खूब डेवलप करेंगे सो that Bharat जो है वो बहुत ही तरक्की कर सके और जल्दी ही डेवलप नेशन बन जाए। तो भारत सरकार का पूरा फोकस है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, कि रोड्स बन जाए, ब्रिजेस बन जाए भारत में, ताकि सब जो है वो व्यापार वगैरह काफी अच्छे तरीके से हो सके। तो भारत सरकार की हमारे पास ये national highway authority of India भी रहती है, आप देख रहे हैं डेली नए नए हाईवेज बन रहे हैं, नए नए ब्रिजेस बन रहे हैं। ठीक है जी। अब ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट का प्रोजेक्ट है, अब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट गवर्नमेंट जो करना चाहती है उसको वो किस तरीके से किस तरीके से जो है वो मैनेज कर सकती है, तो उसके बेसिकली तीन तरीके के मॉडल जो है वो प्रैक्टिकली एग्जिस्ट करते हैं। ठीक है, जिसमें से एक मॉडल को हम बोलते हैं ईसीपी मॉडल, दूसरे को हम बोलते हैं बीओटी टोल मॉडल, तीसरे को हम बोलते हैं HAM hybrid annuity model. ठीक है जी, पहला मॉडल आपका जो है ECP model, engineering commissioning procurement model. ये बेसिकली सिंपल सेंस में बोलूं तो ये सेल्फ मॉडल है। इसमें क्या होगा, जो रोड या ब्रिजेस गवर्नमेंट बनाना चाहती है, ठीक है, उसके लिए पैसा गवर्नमेंट खुद अरेंज करेगी, उसका ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस गवर्नमेंट खुद हैंडल करेगी। और जब ये रोड या ब्रिजेस लाखों रुपए की, करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट से तैयार हो जाएगा, तो अपने उस इन्वेस्टमेंट को रिकवर करने के पर्पस के लिए गवर्नमेंट जो यूजर्स होंगे, जो इन रोड से जाएंगे, जो इन ब्रिजेस से जाएंगे, उनसे टोल चार्जेस के तौर पर गवर्नमेंट जो है वो रेवेन्यू को जो होगा वो खुद कलेक्ट करेगी। तो इसमें टेक्निकल नाम ईपीसी मॉडल आपको नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, मतलब इसमें आप सिंपल बेसिकली ये समझ ले कि गवर्नमेंट ने कहा कि भाई रोड और ब्रिजेस की जरूरत है तो हम जो भी उस पर करोड़ों रुपए का खर्चा है वो हम करेंगे, बन गया जी। फिर उसके बाद अब वो जो रोड एंड ब्रिजेस है उसका ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस का जो भी खर्चा रहेगा गवर्नमेंट कह रही है हम खुद हैंडल करेंगे। ठीक है जी, गवर्नमेंट की बहुत सारी एंटिटीज है, हैंडल कर लेंगी। और जो यूजर्स होंगे, अब ये जो हमारा इतना खर्चा हो रहा है उससे हमें रेवेन्यू भी चाहिए खर्चे के लिए, तो हम जो होगा वो basically toll charges, usage charges जो होगा वो कलेक्ट करेंगे। Are you okay with this? ठीक है। फिर उसके बाद BOT model, build operate and transfer model, आपका सुना हुआ मॉडल है। इसमें गवर्नमेंट कहती है जी भाई साहब हम जो होगा रोड और ब्रिजेस में इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है, बहुत बहुत खर्चा होता है, गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज का कंस्ट्रेंट है। तो गवर्नमेंट क्या होती है, किसी प्राइवेट पार्टी उसको कहती है भाई साहब कि हम चाहते हैं रोड और ब्रिजेस का डेवलपमेंट, बट हम पैसा नहीं लगाना चाहते, तो तुम वो करोड़ों रुपए की इन्वेस्टमेंट लगा करके रोड और ब्रिज जो है वो तैयार कर दो और तुम्हें जो मतलब खर्चा लगेगा उसकी भरपाई कैसे होगी, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तुम्हें एक लिमिटेड पीरियड के लिए जो होगा जब ये प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा उसके बाद जो होगा वो टोल चार्जेस कलेक्ट करने का राइट हम तुम्हें दे देंगे। ठीक है, तो आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर एक बड़ी कंपनी है जो कि इस सेक्टर में काम करती है। अब गवर्नमेंट ने क्या किया, फाइनेंस किसका हो गया, प्राइवेट पार्टी का। आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर जो होगी वो करोड़ों रुपए खर्च करके रोड या ब्रिज तैयार करेगी और उसको वो जो होगा वो ऑपरेट एंड मेंटेन भी करेगी। और बदले में गवर्नमेंट ने उसे क्या कहा कि आपको क्या अधिकार मिल गया कि आपको इस प्रोजेक्ट में let's suppose आपका दस हजार करोड़ का खर्चा हो गया, तो हम आपको let's suppose पंद्रह साल के लिए ये राइट दे देंगे कि अब यहां से जो यूजर जाएंगे उन्हें जो टोल चार्जेस जो अदरवाइज हम कमाते हैं वो हम नहीं कमाएंगे क्योंकि हमने पैसा खर्च नहीं किया। पंद्रह साल तक के लिए जो होगा वो तुम जो होगा वो उस टोल चार्जेस को जो होगा वो कलेक्ट करोगे, तो ये रिवेन्यू हो गया। तो ये जो प्राइवेट एंटिटी है इसका खर्चा हो जाएगा बनाने में, ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस में, और इसकी कमाई हो जाएगी ये टोल चार्जेस जो यूजर से कलेक्ट करेगा उसमें। Are you okay with this? Yes. फिर उसके बाद तीसरा मॉडल हमारे पास होता है H A M model, hybrid annuity model. इस मॉडल में क्या होता है सुनिएगा। इस मॉडल में जो गवर्नमेंट होती है वो प्राइवेट पार्टी के साथ मिलकर काम करती है। वो प्राइवेट पार्टी को बोलती है देखो हमने ये जो रोड और ब्रिज बनाना है ये तुम तैयार करोगे और इसके कंस्ट्रक्शन का खर्चा, let's suppose construction का खर्चा वन थाउजेंड करोड़ रुपीस है, तो इसमें फोर्टी परसेंट हम तुम्हें देंगे एंड सिक्सटी परसेंट जो होगा वो तुम्हें खुद से अरेंज करना पड़ेगा। तो छह हजार करोड़ प्राइवेट पार्टी खुद से अपना कॉस्ट अरेंज करेगी, चार हजार करोड़ जो सॉरी चार सौ एक हजार करोड़ है ना, छह सौ करोड़ प्राइवेट पार्टी खुद से अरेंज करेगी, चार सौ करोड़ जो है वो गवर्नमेंट कह रही है वो हम तुम्हें कंस्ट्रक्शन के नाम का दे देंगे। और ये कंस्ट्रक्शन के नाम का भी ये नहीं एक बार में इकट्ठा दे देंगे, कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करो, स्टेजेस वाइज जो होगा वो हम तुम्हें ये पेमेंट दे देंगे, स्टेजेस वाइज जो होगा वो हम तुम्हें ये पेमेंट दे देंगे। चलिए जी बढ़िया जी, बात समझ में आ जाती है। फिर उसके बाद गवर्नमेंट ये कहती है अब जब प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा तो फिर आगे प्रोजेक्ट को मेंटेन जो होगा वो भी तुम ही करोगे, इसका पूरा मेंटेनेंस ऑपरेशन जो होगा वो तुम ही को हैंडल करना होगा। और बात ध्यान से सुनिएगा, गवर्नमेंट कहती है फिर इसके बाद जब ये प्रोजेक्ट अपना तैयार हो जाएगा तो फिर यहां से लोग आने जाने लगेंगे रोड ब्रिजेस से, तो जो टोल होगा वो तुम नहीं कलेक्ट करोगे, टोल जो होगा वो हम कलेक्ट करेंगे, टोल जो होगा वो हम कलेक्ट करेंगे। Are you okay with this? अब जो यहां पर पार्टी है हमारी प्राइवेट पार्टी, वो ये कह रही है एक बात मुझे बताओ, तुमने मेरे से छह सौ करोड़ लगवा दिए, छह सौ करोड़ लगवा करके मैंने तुम्हें ये तैयार करके दे दिया, ऑपरेशन मेंटेनेंस का भी खर्चा मैं कर रहा हूं, तो ये मेरे खर्चे ही खर्चे हो गए, और तुम मुझसे ये कह रहे हो टोल भी मैं नहीं लूंगा, मैं पागल हूं क्या मैं तुम्हारे लिए काम करूंगा?
गवर्नमेंट बोली नहीं नहीं तुम सुनो ना, ये तुमने जो भी पैसा खर्च कर दिया, ये जो तुमने बनाने में खर्च कर दिया, ये जो तुम इसके ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस में खर्च कर रहे हो, आप सुनो तो सही, हम तुम्हें क्या करेंगे, हम तुम्हें बदले में पैसा देंगे, टोल हमारा होगा, लेकिन जब हम इस टोल को कलेक्ट कर लेंगे उसके साथ साथ जो होगा हम तुम्हें पैसे देंगे। तो ये हाइब्रिड एन्युटी मॉडल हो गया। इसमें बेसिकली आप समझ पा रहे हो इसमें गवर्नमेंट ने क्या किया बॉट मॉडल के कंपैरिजन में। बॉट मॉडल में आईआरबी प्राइवेट पार्टी जो थी उसका 100% इन्वेस्टमेंट लगता। गवर्नमेंट ने बोला कि तुम्हारा 100% नहीं लगवाया, तुमको हमने 40% शुरुआत में दे दिया, ठीक है ना, तो तुम्हारा वहाँ कंस्ट्रक्शन का खर्चा हमने कुछ कम्युनिकेट कर दिया, ठीक है, और फिर उसके बाद तुमने ऑपरेशन मेंटेनेंस के खर्चे के कोई बात नहीं, हमने तुमको जो है अल्टीमेटली रिवेन्यू दे दिया, बस सिर्फ यह है कि हमने तुम्हें लेटेस्ट स्टेज पर दे दिया। बीओटी मॉडल और हाइब्रिड एन्युटी मॉडल में बेसिक डिफरेंस क्या होगा अगर आप अप्रिशिएट कर पाए। बीओटी मॉडल में प्राइवेट पार्टी सारा खर्चा अपनी जेब से करती है और बाद में टोल कलेक्ट करके अपना रिवेन्यू कमा लेती है, ठीक है जी। एन्युटी, हाइब्रिड एन्युटी मेथड में क्या होता है, प्राइवेट पार्टी बनाने में भी खर्चा करती है, ठीक है जी, ऑपरेशन मेंटेनेंस में भी खर्चा करती है, उसका रिवेन्यू लेकिन, उसका रिवेन्यू लेकिन टोल की फॉर्म में नहीं आता, उसका रिवेन्यू गवर्नमेंट से एन्युटी की फॉर्म में आता है, उसका रिवेन्यू गवर्नमेंट से एन्युटी की फॉर्म में आता है। एन्युटी मतलब बेसिकली एनुअल इंस्टॉलमेंट हो गया। मैं दोहराना चाहूँगा इस बात को लेकर के, बोट में प्राइवेट एंटिटी सारा खर्चा करती है और उसका रिवेन्यू टोल कलेक्शन की फॉर्म में आता है। एन्युटी मॉडल में प्राइवेट एंटिटी खर्चा करती है बट उसका रिवेन्यू टोल कलेक्शन की फॉर्म में नहीं आता, क्योंकि टोल तो गवर्नमेंट का ही होता है, उसका रिवेन्यू गवर्नमेंट से मिलने वाली एन्युटी की फॉर्म में आता है। और गवर्नमेंट ने उसे एन्युटी दो फॉर्म में दी है, एक कंस्ट्रक्शन में कंट्रीब्यूट करके और एक लेटर स्टेज पर जब टोल चालू हो जाएगा तो फिर वहाँ से इंस्टॉलमेंट दे करके, इस तरीके से उसे जो है उन्होंने पैसा दिया है। Are you getting this thing? दोनों मॉडल क्लियर है? यस। मॉडल की क्लैरिटी बहुत जरूरी है क्योंकि उसके बाद ही आप अकॉर्डिंगली जो होगा एग्जम्पशन समझ पाएँगे। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, ये अलग-अलग मॉडल है जो कि गवर्नमेंट ने जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए इंडिया में यूज किए हैं। अब हम इसको जीएसटी के कंटेक्स्ट में बात करते हैं। जीएसटी लायबिलिटी, हमारे पास एक एंट्री नंबर 23 है, हमारे पास एक एंट्री नंबर 23 है एग्जम्पशन नोटिफिकेशन में, ये पहले भी थी अभी भी है, जो कि ये कहती है जो सर्विसेज दी जा रही हैं by way of assess to road and bridges, वो सर्विसेज जो कि दी जा रही है by way of assess to road and bridges. Let me see if that is there.
I show you, this is entry number 23, legal text में मैंने दे रखी है। Services by way of access to road और bridge on payment of toll charges. क्या सर्विस दे रहे हो आप, क्या किसी पर्सन को आप रोड या ब्रिज की असेस अलाउ कर रहे हो और उससे बदले में जो है वो टोल चार्जेस ले रहे हो, तो वो जो है वो एंट्री नंबर 23 में जो है वो एग्जेम्प्ट है। अब जरा ध्यान से सुनिएगा, अब पहले मॉडल में गवर्नमेंट ने अपने खर्चे से प्रोजेक्ट बनाया और बाद में लोगों को उस रोड और ब्रिज की असेस दी और बदले में ले लिए टोल चार्जेस। अब ये जो टोल चार्जेस है इसके ऊपर जीएसटी नहीं आएगा, GST is exempt, entry number 23। Okay, चलिए बीओटी मॉडल में प्राइवेट पार्टी, प्राइवेट पार्टी की जेब से खर्चा करवा करके प्रोजेक्ट तैयार कराया गया। अब प्राइवेट पार्टी को राइट दे दिया गया और प्राइवेट पार्टी ने टोल चार्जेस कलेक्ट किए, प्राइवेट पार्टी ने टोल चार्जेस कलेक्ट किए। प्राइवेट पार्टी के पास राइट है उस पूरे प्रोजेक्ट को ऑपरेट करने का, उसने लोगों को असेस अलाउ करी और टोल चार्जेस कलेक्ट किए। अगेन एंट्री नंबर 23 में जीएसटी जो होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा, एंट्री नंबर 23 में जो है जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब सुनिएगा, हाइब्रिड एन्युटी मेथड में गवर्नमेंट ने प्राइवेट पार्टी को साथ मिला करके डेवलपमेंट कराई, ठीक है जी, रेडी हो गया। गवर्नमेंट ने फिर उसके बाद वहां पर यूजर्स जो थे वो आए गए, उनको असेस अलाउ करी और टोल चार्जेस कलेक्ट किए। क्या टोल चार्जेस पर जीएसटी एग्जेम्प्ट हो जाएगा? यस, जीएसटी जो होगा वो एग्जेम्प्ट हो जाएगा एंट्री नंबर 23 में। अब लेकिन टेक्निकल बात सुनिएगा, ये जो हाइब्रिड एन्युटी मॉडल है, इस मॉडल में ये जो प्राइवेट पार्टी है, ये जो प्राइवेट पार्टी, अब इस चीज को ध्यान से सुनिएगा, हाइब्रिड एन्युटी मेथड में ये जो पार्टी है जिसने गवर्नमेंट को इस प्रोजेक्ट में ये प्रोजेक्ट रेडी करके दिया, उसको ऑपरेट और मेंटेन करके दिया और बदले में गवर्नमेंट ने उसे एन्युटी दी, तो क्या इस एन्युटी को एंट्री नंबर 23 में एग्जम्पशन मिलेगी? Answer is no. इस एन्युटी को जो होगी वो एंट्री नंबर 23 में एग्जम्पशन नहीं मिलेगी, because entry number 23 तो सिर्फ किस चीज के बदले में है कि रोड या ब्रिज की असेस कोई भी पर्सन किसी को दे रहा है टोल चार्जेस लेके, तो वो एग्जेम्प्ट है। लेकिन ये जो कॉन्ट्रैक्टर है हमारा, जिसको हाइब्रिड एन्युटी मेथड में गवर्नमेंट की तरफ से एन्युटी पेमेंट आई है, ये तो कहीं भी एंट्री नंबर 23 में जो है वो एग्जेम्प्ट नहीं हुआ। अच्छा, अब थोड़ा हिस्ट्री में बोलूंगा। अब ये जो कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जिनको ये हाईवे वगैरह का कॉन्ट्रैक्ट मिलते हैं, जो हाइब्रिड एन्युटी मेथड में काम कर रहे थे, इन्होंने गवर्नमेंट को बोला जी आप हमें भी जीएसटी से जो है वो एग्जेम्प्ट कर दे। जीएसटी काउंसिल ने डिसाइड किया जी हाँ इनको भी जो है वो हम एग्जेम्पशन दे देते हैं। तो जीएसटी काउंसिल का डिसीजन आया कि भाई ये जो कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहे हैं सरकार के लिए, national highway authority of India के लिए हाइब्रिड एन्युटी मेथड पर, तो उनको जो एन्युटी पेमेंट मिलेगी उसको जीएसटी से जो है वो एग्जेम्प्ट कर दिया जाए। काउंसिल ने इसको ओके किया, काउंसिल ने ओके किया, गवर्नमेंट ने जो थी अकॉर्डिंगली काउंसिल के डिसीजन के बेस पर एग्जम्पशन में एक नई एंट्री इंसर्ट करी, नई एंट्री इंसर्ट करी एंट्री नंबर 23A।
एंट्री नंबर 23 है, ध्यान से सुनिएगा, अब 23 ए की बात चल रही है, ठीक है जी। टोल चार्जेस तो एंट्री नंबर 23 में पहले ही एग्जेम्प्ट थे। अब यहाँ पर हाइब्रिड एन्यू मेथड में जो कॉन्ट्रैक्टर था वो गवर्नमेंट को जब ये काम करके दे रहा था और एन्युटी पेमेंट कमा रहा था, तो उसके लिए काउंसिल ने डिसाइड किया Exemption देना है। उसके लिए नई एंट्री इंट्रोड्यूस की गई, entry number 23A। Now let me tell you, entry number 23A council का डिसीजन था कि कॉन्ट्रैक्टर्स को जो एन्युटी पेमेंट मिल रही है वो एग्जेम्प्ट हो। अब एंट्री नंबर 23A उस डिसीजन के बेसिस पर इंट्रोड्यूस की गई, बट इसकी लैंग्वेज जो थी वो वेल ड्राफ्टेड नहीं थी। इसकी लैंग्वेज जो थी वो वेल ड्राफ्टेड नहीं थी। दिखाता हूं मैं आपको इसकी लैंग्वेज, देखो क्या कह रही है, service by way of access to road और ब्रिज ऑन पेमेंट ऑफ एन्युटी। ठीक है, एक बार लैंग्वेज पढ़ने से तो ऐसे ही लगता है कि जैसे वो जो पर्सन था उसने रोड या ब्रिज की असेस दी और बदले में एन्युटी पेमेंट मिली जिसको एग्जेम्प्ट किया जा रहा है, बट एक्चुअल में तो ऐसा नहीं है। एक्चुअल में तो क्या था, वो पर्सन जो है वो गवर्नमेंट को स्पोर्ट्स सर्विस दे रहा था जिसके रिस्पेक्ट में जो थी वो Exemption दी जा रही थी। But in any case intent वो थी वो हमें पता था क्योंकि काउंसिल ने बताया था, तो उसके बेसिस पर उसके बेसिस पर यह था कि ये जो भी एन्युटी पेमेंट इस हाइब्रिड एन्युटी मेथड में इसको मिलती थी वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट थी। Are you okay with this? चलो जी, गवर्नमेंट ने अपना इसको क्लैरिफाई कर दिया जी, हम एन्युटी पेमेंट को एग्जेम्प्ट करना चाहते हैं तो ये एग्जेम्प्ट है। अब लेटर स्टेज पर, ये है स्टेज नंबर 1, Exemption दे दी गई, प्रॉपर लैंग्वेज नहीं है Exemption की, कोई बात नहीं, बट गवर्नमेंट ने लाउड एंड क्लियर बोला था हम ये Exemption देना चाहते हैं, तो सबको पता था क्या एग्जाम देना चाहते हैं, तो ये एन्युटी एग्जेम्प्ट हो गई। अब इसके बाद क्या हुआ, stage number 2, stage number 2 later on stage पर for unknown reasons, reasons are not clear कि ऐसा क्यों हुआ, गवर्नमेंट के मन में पता नहीं एक अजीब सा ख्याल आया। गवर्नमेंट ने ये बोला कि देखो ये हम तुम्हें जो एन्युटी पेमेंट दे रहे हैं इसमें बेसिकली दो तरीके की पेमेंट है, हमने तुम्हें इस मॉडल में जो पेमेंट दी है उसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा तो ये है एन्युटी का एक पोर्शन तो ये है जो 40% हमने शुरुआत में प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट के तौर पर दिया, और इसके अलावा दूसरा हिस्सा वो है जो बैलेंस 60% जो आपने लगाया था उसको हमने आपको दिया। तो गवर्नमेंट ने बाद में बोला कि आपकी ये जो एन्युटी की Exemption मिलेगी, आपकी ये जो एन्युटी की Exemption मिलेगी इसमें जो कंस्ट्रक्शन पोर्शन वाली हमने पेमेंट जो करी है ना इसकी नहीं मिलेगी, बेसिकली जो ऑपरेशन मेंटेनेंस वाली पेमेंट जो होगी उसकी ही हम आपको Exemption देंगे। Are you getting this thing? अब ये पर्सन ने बोला ये क्या बात हुई, मैं जब आपके लिए ये, अ, प्रोजेक्ट मैनेज करके दे रहा हूं तो आपको Exemption तो सारे पर ही देनी चाहिए, और आपकी एंट्री में भी ऐसा कहीं नहीं किया हुआ कि एन्युटी जो होगी वो कंस्ट्रक्शन वाले हिस्से की Exemption नहीं मिलेगी, बाकी के मिलेगी। आपने तो सिंपली लिखा हुआ है एन्युटी, तो उस मॉडल में आप मुझे जो भी पेमेंट कर रहे हो वो सब एग्जेम्प्ट होना चाहिए।
पर गवर्नमेंट ने इस बात को नहीं माना और सीबीआईसी की तरफ से क्लैरिफिकेशन आ गई जी भाई साहब एन्युटी पेमेंट के दो टुकड़े किए जाएंगे, जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की एन्युटी होगी उसको Exemption नहीं मिलेगी, बाकी को मिलेगी। अब ये पर्सन जो थे इस बात को लेकर के जो थे वो खुश नहीं थे, तो ये जो कॉन्ट्रैक्टर थे ये चले गए हाई कोर्ट में और हाई कोर्ट में उन्होंने चैलेंज किया कि गवर्नमेंट जो है वो सर्कुलर से Exemption का स्कोप रिड्यूस कर रही है, which is not logical, which is not authorise, और हाई कोर्ट ने कह दिया circular is invalid, circular is invalid. High court simply बोली कि आपकी एंट्री में एन्युटी को एग्जेम्प्ट किया गया है, तो whatever annuity you are paying, whether that is toward construction, whether that is toward operation maintenance, whatever, whatever annuity you are paying to the contractor, वो जो होगा वो एग्जेम्प्ट रहेगा। और अगर आपकी मंशा जो है उसकी Exemption लिमिटेड करने की है तो आपको Exemption एंट्री में बदलाव करना चाहिए। बट एंट्री नंबर 23 है जिस फॉर्म में खड़ी है उस फॉर्म में तो टोटल ही Exemption मिलेगी। सरकार जो थी वो हाई कोर्ट पर जो थी वो हार गई। फिर उसके बाद सरकार ने जाकर के डिसाइड किया, भाड़ में गया, हमें Exemption देनी नहीं है, और आज की डेट में उन्होंने इस Exemption को जो है वो विड्रॉ कर लिया है। कहानी बड़ी लंबी चौड़ी बताई, सिर्फ इसलिए बताई कि आपको यह समझ आ जाए बेसिकली क्या बात है। अब आप इसे सिंपल सेंस में क्या याद रखेंगे, जो पहले हाईवे कॉन्ट्रैक्टर्स होते थे जिन्हें नेशनल हाईवे अथॉरिटी से कॉन्ट्रैक्ट मिलता था, गवर्नमेंट से कॉन्ट्रैक्ट मिलता था हाइब्रिड एन्युटी मेथड में, उन कॉन्ट्रैक्टर को पहले जो एन्युटी पेमेंट मिलती थी वो जीएसटी से एग्जेम्प्ट थी। आज की डेट में वो एग्जेम्प्ट नहीं है, उसके ऊपर जीएसटी जो होगा उन कॉन्ट्रैक्टर्स को पे करना पड़ेगा, वो अपना गवर्नमेंट से चार्ज करें। Are you okay with this? This is one liner simple जो कि अब आपको याद रखना है। समझ क्लैरिटी से आ गया, याद रखने में कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके साथ हमारी जीएसटी का ये Exemption का डिस्कशन जो है ये भी सारा का सारा कंप्लीट हो जाता है। फिर उसके बाद Exemptions को लेकर के दो क्लैरिफिकेशन भी सीबीआईसी की तरफ से आई है, मिसलेनियस। सीबीआईसी ने अब कहां क्लैरिफिकेशन दी है? सीबीआईसी ने पहली क्लैरिफिकेशन दी है जी इस बात को लेकर के applicability of GST on accommodation services supplied by air force mess to its air personnel. हाँ जी, तो वो क्या कह रहे हैं जी, air force, Indian air force है, ये कैंटीन चला रहे हैं मेस, जिसमें ये खाना प्रोवाइड करते हैं अपने पर्सनल्स को, बेसिकली एम्प्लॉइज को, ठीक है, और फ्री में नहीं, उनसे जो है वो चार्जेस लेते हैं। तो कैंटीन सर्विसेज दी जा रही है बेसिकली, है ना, या एकोमोडेशन सर्विस दी जा रही है, पर्सनल जा करके रह सकते हैं वहां पर, ठीक है जी, और अपना जो है ये कंसिडरेशन लेकर के दी जा रही है। अब पहली बात मुझे बताओ, अब एयरफोर्स Basically air force is nothing, it is central government. Employer के कैपेसिटी में एम्प्लॉय को सर्विस दे रही है। मिक्सअप मत करना, शेड्यूल 3 में आपने ये पढ़ा था एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को जो सर्विस देता है that is out of scope of supply, but यहां पर सर्विस कौन दे रहा है? एम्प्लॉय एम्प्लॉयर को दे रहा है? नो, यहां कौन दे रहा है? सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयर है, वो अपने एम्प्लॉय को सर्विस दे रही है, तो वो अपना सप्लाई के स्कोप में आएंगी। सप्लाई के स्कोप में आएंगी तो डेफिनेटली यहाँ जीएसटी की लेवी भी जो होगी वो पिक्चर में आएगी। अब सीबीआईसी सर्कुलर ने लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात बोली, उन्होंने बोला कि यहाँ जीएसटी की लेवी तो पिक्चर में आएगी, बट ये जो लेवी है ये एग्जेम्प्ट, एग्जेम्प्ट है अंडर एंट्री नंबर 6, एग्जेम्प्ट है अंडर एंट्री नंबर 6। अब एंट्री नंबर 6 क्या है? वो गवर्नमेंट की सर्विसेज से रिलेटेड है। आपको याद हो तो बढ़िया, नहीं तो मैं याद कराता हूं। आपने एंट्री नंबर 6 पढ़ी थी जिसमें उन्होंने बोला था गवर्नमेंट के द्वारा दी जाने वाली कुछ सर्विसेज जो हैं वो एग्जेम्प्ट है। और उन सर्विसेज में क्या था मैं आपको हल्का सा याद करा रहा हूँ। उन्होंने कहा था, आ, रेंटिंग के लिए एक बार छोड़ देते हैं और पीपीटी को भी छोड़ देते हैं। रेंटिंग की सर्विस भी छोड़ दो और वो पीपीटी, पोस्टल, पोर्ट, ट्रांसपोर्ट वगैरह उनको भी छोड़ दो। अदर सर्विसेज को लेकर के एंट्री नंबर 6 कहती थी कि अदर सर्विसेज जो होंगी वो गवर्नमेंट जब दे रही है किसी नॉन बिजनेस एंटिटी को तो वो एग्जेम्प्ट रहेंगी। और मुझे आप बताएं, air force mess which is basically central government, इसने अपनी एम्प्लॉय को सर्विस दी तो क्या नॉन बिजनेस एंटिटी को दी? यस। तो अकॉर्डिंगली सीबीआईसी ने सिंपल सा क्लैरिफाई किया, because of that entry number 6 यहाँ जो होगा वो जीएसटी एग्जेम्प्ट रहेगा because government के द्वारा नॉन बिजनेस एंटिटी को सर्विस दी गई है। पढ़ लेता हूं फटाफट से। All services supplied by central government, state government, union territory और local authority to any person other than business entity, मतलब नॉन बिजनेस एंटिटी, ठीक है, are exempt from GST barring a few specified services such as service of postal department, transportation extra. ये मैंने आपको बता ही दिया। रेंटिंग एंड वो पीपीटी को छोड़ करके अदर सर्विसेज जो नॉन बिजनेस एंटिटी को दी जाती है वो एग्जेम्प्ट है vide entry number 6। Therefore, as recommended by GST Council, it is clarified that accommodation service provided by Air Force mess and other similar messes such as Army mess, Navy mess, Parliamentary Police Force mess to their personal or any person other than a business entity are covered by serial number 6, provided the services supplied by such messes qualified to be considered as services supplied by the government or local authority. उन्होंने बोला कोई भी मेस हो, एयरफोर्स, नेवी मेस या कोई भी मेस हो, जो बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा दी जाने वाली सर्विस कही जा सकती हो तो वो एग्जेम्प्ट रहेगी, चाहे वो इसको दी गई हो एम्प्लॉय को, और इनफैक्ट अगर नॉन एम्प्लॉय को भी दी जाती बट वो नॉन बिजनेस एंटिटी होता तो वो तो भी एग्जेम्प्ट रहती, because entry number 6 में उस बात के प्रावधान है। चलिए जी, सिंपल है। फिर उसके बाद सेकंड क्लैरिफिकेशन ये दी गई है एप्लीकेबिलिटी ऑफ जीएसटी को लेकर के on incentive paid by Ministry of Electronics and Information Technology MeitY to acquiring banks under incentive scheme for promotion of RuPay debit card and low value Bhim UPI transactions.
अब है क्या ये स्टोरी? ये हमारे पास है जी ministry of electronics and information technology, basically central government हो गई ना, मिनिस्ट्री है, ठीक है। अब हमारे पास आप ऐसे मानो कि हमारे पास एक मर्चेंट है, एक शॉपकीपर है, ठीक है। Let's suppose वो मोबाइल्स वगैरह की सेल करता है, उसके पास एक कस्टमर आया, उसने जो है वो मोबाइल खरीदा और ये जो मर्चेंट है इसने इस कस्टमर को उस मोबाइल का इनवॉइस बना के दिया। Let's suppose, uh, total mobile including GST का जो अमाउंट बन रहा है that is 25,000, ठीक है। अब कस्टमर जो है वो कहता है जी मैं पे करूंगा इससे कार्ड के थ्रू। अच्छा, अब कार्ड के थ्रू अगर कस्टमर पे करता है तो इस मर्चेंट के बैंक में पेमेंट आएगी बैंक से सेटलमेंट होकर के, यस और नो। कस्टमर अपना कार्ड स्वाइप कर देगा, पेमेंट जो होगी वो एक्वायरिंग बैंक के पास जाएगी और एक्वायरिंग बैंक जो होगा वो सेटल करके मर्चेंट के अकाउंट में क्रेडिट करेगा, ठीक है जी। तो 25,000 की पेमेंट कस्टमर करेगा, बैंक कस्टमर से कितनी पेमेंट रिसीव करेगा, 25,000। बट ये बैंक इस ट्रांजैक्शन का सेटलमेंट कर रहा है तो बैंक मर्चेंट को जो होगा वो कुछ पैसा काट करके जो होगा वो देगा। जैसे 25,000 की पेमेंट आई है तो वो 2% let's suppose अपनी सर्विसेज का काट लेंगे, तो इसको बाकी का अमाउंट जो होगा इसके अकाउंट में क्रेडिट करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली मर्चेंट को ये 2% का खर्चा पड़ जाता है जब कभी वो अपना पेमेंट जो है कस्टमर से कार्ड के थ्रू जो है वो रिसीव करता है। और आप जानते हैं इस वजह से मर्चेंट जनरली ये प्रेफर करते हैं, भाई साहब कस्टमर तुम हमें डायरेक्ट पेमेंट कर दो, क्योंकि कार्ड वगैरह के थ्रू करोगे तो इतना खर्चा हमारा खाम खाए का लग जाएगा। अच्छा, अब गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट ये चाहती है कि ये जो कस्टमर है जिनके पास जनरली वीजा वीजा वगैरह वाले कार्ड होते हैं, इसकी बजाय गवर्नमेंट अपना पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम जो है वो प्रमोट करना चाहती है। और आप सभी जानते हैं गवर्नमेंट ने अपना payment system RuPay and UP Bhim बनाया है। और इस बात को एनकरेज करने के लिए कि लोग वीजा वीजा कार्ड वगैरह को यूज ना करें, रेदर देन गवर्नमेंट का ये जो पेमेंट सेटलमेंट मैकेनिज्म है इसको ज्यादा से ज्यादा लोग जो है वो यूज करें, तो गवर्नमेंट ने एज एन इंसेंटिव ये कह रखा है बैंक को कि भाई साहब अगर किसी भी मर्चेंट के पास पेमेंट कस्टमर से आई और कस्टमर ने रुपे या भीम कार्ड को यूज करके पेमेंट करी है, तो अगर 25,000 का ट्रांजैक्शन है, 25,000 कस्टमर पे करेगा, तुम मर्चेंट के खाते में 25,000 के 25,000 ही डालोगे, तुम एक भी पैसा जो होगा वो डिडक्ट नहीं करोगे। वीजा कार्ड से करता है, तुम काटते हो काटते रहो, हमें दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर कस्टमर ने रुपे या भीम कार्ड के थ्रू पेमेंट करी है तो फिर बैंक वाले तुम्हें पूरी की पूरी पेमेंट एज it is जो होगी वो मर्चेंट को देनी पड़ेगी, तुम एक रुपया भी उसमें से जो है वो नहीं काटोगे। अच्छा, इससे मर्चेंट खुश होगा। अब मर्चेंट जो होगा पता है वो कस्टमर को हमेशा क्या बोलेगा, भाई साहब या तो डायरेक्ट पेमेंट कर दो मुझको मेरे अकाउंट में, और नहीं तो अगर कार्ड वगैरह के थ्रू पेमेंट करनी है तो मैं रुपे या फिर भीम यूपीआई कार्ड ही एक्सेप्ट करता हूं, मैं वीजा वीजा जो है वो एक्सेप्ट नहीं करता।
ठीक है ना। क्यों? क्योंकि रुपए या भीम से अगर वो बोलेगा कस्टमर पे करे तो फिर उसे पूरी पेमेंट मिलेगी, तो डेफिनेटली मर्चेंट यूजर से इंसिस्ट करेगा, अपने कस्टमर से इंसिस्ट करेगा कि वहां से पेमेंट करो। और सरकार मोदी जी का जो ऑब्जेक्टिव है कि हमारा अपना पेमेंट एंड सेटलमेंट सिस्टम, ये जो रुपए और यूपीआई भीम का है, ये प्रमोट हो जाए, तो ये प्रमोट हो जाएगा। सोच बड़ी अच्छी है। अब इस सोच में सिर्फ एक प्रॉब्लम क्या आती है, जब गवर्नमेंट इनको एक्वायरिंग बैंक को ये कहती है रुपए या भीम कार्ड से पेमेंट आएगी, जितनी आएगी एज it is merchant को देना, तो ये कहते हैं भाई साहब तो फिर हम क्या कमाएंगे, हम ये जो रोबस्ट पूरा सेटलमेंट सिस्टम मैनेज कर रहे हैं, पेमेंट आती है उसको देते हैं, सब रख रखाव करते हैं, हमारे जो खर्चे हैं हम कहां से कमाएंगे, पूरे का पूरा दे देंगे तो हमारी कमाई कहां से होगी। तो गवर्नमेंट ने उनको बोला तुम टेंशन ना लो, हम समझते हैं तुम्हारा खर्चा लगता है तो तुम्हारी कमाई भी होगी, तुम्हें हम इस काम के बदले में जो होगा वो इंसेंटिव्स देंगे, तुम्हें इस काम के बदले में जो होगा वो हम इंसेंटिव्स देंगे। Incentive as a percentage of value of RuPay debit card transaction and low value BHIM transaction. बात समझ में आ गई है? तो एक्वायरिंग बैंक जो होगा कस्टमर की पूरी payment as it is merchant को दे देगा, पर डेफिनेटली गवर्नमेंट ने बोला कि आपने ये जो काम किया उसके बदले में इंसेंटिव जो होगा वो हम तुम्हें देंगे। अब ये जो इंसेंटिव की प्राप्ति इसको हुई, इसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबिलिटी को लेकर के क्वेश्चन आया, इसके ऊपर जीएसटी एप्लीकेबिलिटी को लेकर के क्वेश्चन आया। Are you clear as to the issue? Yes. तो सुनिएगा, अब गवर्नमेंट ने सीबीआईसी से क्लैरिफिकेशन इशू कराई, बड़ी सिंपल सी। उन्होंने बोला देखो एक्वायरिंग बैंक ने मर्चेंट बैंक को, एक्वायरिंग बैंक ने इस मर्चेंट को पेमेंट सेटलमेंट की सर्विस दी, लेकिन एक भी रुपया नहीं लिया, मतलब फ्री में सर्विस दी। ध्यान से सुनिएगा, एक्वायरिंग बैंक ने मर्चेंट को ये ट्रांजैक्शन सेटल करके दिया, तो इस सेटलमेंट की सर्विस उसने दी, लेकिन बदले में एक भी रुपया नहीं लिया, तो what is the transaction value? Zero. What is the transaction value? Zero. But लोगों ने कहा गवर्नमेंट ने ये जो इंसेंटिव दिया उसके बदले में तो इस इंसेंटिव के ऊपर जीएसटी आना चाहिए। तो सीबीआईसी सर्कुलर ने बोला ये जो इंसेंटिव एक्वायरिंग बैंक को दिया गया है कि भाई साहब रुपए से पेमेंट आएगी, कुछ मत काटना, हम तुमको इंसेंटिव दे रहे हैं, तो सीबीआईसी ने बोला ये जो इंसेंटिव दिया गया है ये है in the nature of subsidy by the government, ये है in the nature of subsidy by the government. और सर्कुलर बोला so far as subsidy is concern, government अगर कोई सब्सिडी देती है तो जीएसटी की लॉ में गवर्नमेंट से अगर कोई सब्सिडी किसी सप्लायर को मिलती है, भले ही वो सप्लाई की एक्टिविटी के रिलेशन में क्यों ना मिली हो, उस सब्सिडी को कभी भी कंसिडरेशन नहीं माना जाता। आपको याद होगा कंसिडरेशन की डेफिनेशन से वो एक्सक्लूडेड है। और इनफैक्ट जो ट्रांजैक्शन वैल्यू का सेक्शन 15 है उसमें भी स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि गवर्नमेंट की सब्सिडी जो होगी वो कभी ट्रांजैक्शन वैल्यू का हिस्सा नहीं बनेगी। तो ले दे करके सीबीआईसी ने फाइनली क्या बोला, मर्चेंट से पैसे लिए नहीं, वहां से कंसिडरेशन क्या है जीरो।
जो इंसेंटिव मिले वो बाय नेचर सब्सिडी है और वो कंसिडरेशन होते ही नहीं है। कहने का मतलब नेट रिजल्ट में जो कंसिडरेशन एक्वायरिंग बैंक को मिला है वो जीरो है और अकॉर्डिंगली किसी तरीके की कोई जीएसटी लायबिलिटी यहां अराइज नहीं होगी। ये इंसेंटिव्स के ऊपर कोई जीएसटी बर्डन नहीं आएगा। पढ़ते हैं issue, whether incentive so received shall form part of value of service. The incentive is in the nature of subsidy directly linked to the price of service. Directly किस सेंस में भाई, तुम मुझसे एक रुपया नहीं लोगे, बदले में ये सर्विस, बदले में ये इंसेंटिव मिलेंगे। And the same does not form part of the taxable value of transaction in view of the provision of section 231 and section 15. Section 231 इसमें कंसीडरेशन की डेफिनेशन थी जहां गवर्नमेंट सब्सिडी को कंसीडरेशन से बाहर रखा गया, एंड सेक्शन 15 में रिपीटिशन के तौर पर कहा गया था कि गवर्नमेंट वाली सब्सिडी ट्रांजैक्शन वैल्यू का हिस्सा नहीं होगी। तो अकॉर्डिंगली ये मुद्दा काउंसिल में डिस्कस किया गया था एंड काउंसिल ने रिकमेंड किया था। तो क्लैरिफिकेशन दी गई है, incentives paid by MeitY to acquiring banks under the incentive scheme for promotion of RuPay debit card and low value Bhim UPI transaction are in the nature of subsidy and thus not taxable. Over. इसके साथ एग्जम्पशन से रिलेटेड भी सारा डिस्कशन कंप्लीट हो जाता है। इनफैक्ट जीएसटी का टोटल डिस्कशन कंप्लीट हो जाता है।